कुछ टीनेजर्स एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंट करने के लिए स्कूल छोड़कर एक अंडरग्राउंड बंकर में चली जाते हैं कहानी में ट्विस्ट दब आता है जब यहां से निकल नहीं पा रहे थे इसी सिचेशन में आदमी का सच्चा रूप सामने आता है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको दहोल ये 2001 की एक थ्रिलर मिस्ट्री होलिवड मूवी एक्स्प्लेंड करने वाला हूँ ये स्टोरी हमें अलग-अलग पॉंट आफ यू से पता चलेगी जो इसे बहुत ही इंट्रेस्टिंग मनाता है तो अंदर किस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बिना किस देरी के expansion स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम एक लड़की को जखमी हालत में स्कूल में आता हुआ देख सकते है वो आकर उसने पुलिस को कॉल किया और हल्प मांगी इस लड़की का नाम था लीज और लीज के साथ और तीन लड़की गायब थे अब लीज मिल चुके है तो एक बड़ी न्यूस बन जाती है उसके साथ जो भी हुआ था इस वज़े से बहुत ही डिस्टब थी तो उसे मिलने के लिए एक डॉक्टर आती है इस सब के गायब होने के वीचे राज गया था इसे जानने के लिए डॉक्टर लीज से क्वेशन्स पुछ दिया लीज कहती है हमारे स्कूल में अगर आप पॉपिलर हो तब आप एक्जिस्ट करते हो बाकी लोग तो एक्जिस्ट नहीं करते लीज पॉपिलर नहीं थी तो उसे कोई भी नोटिस नहीं करता था फूटबॉल टीम में एक लड़का था जिसका नाम था माइक वो बहुत हैंसम था तो स्कूल की सब लड़का उस पर बहुत मरती थी अब यह भी स्कूल में सब को पता चला था यह माइक और उसके गल्फरेंड का ब्रेकप हो गया तो सब लड़का इसके लिए बहुत ही एक्साइडेड थी लीज को भी माइक बहुत पसंद था वो हमेशा उसे देखने के लिए आया करती थी ब्रेकप के बाद जब लीज उसे देख रही थी तो मार्टिन कहता है कि वो तुमसे कभी भी प्यार नहीं करेगा एक्चल में मार्टिन और लीज यह बहुत सालों से फ्रेंड से हैं मार्टिन लीज को बहुत पसंद करता है यह बात उसने बता भी दी थी पर लीज उसे सिर्फ as a friend समझती है नेकसिन में हम देखते है माइक अपने फ्रेंड जौफ के साथ था माइक को जीरफ करने के लिए जौफ ने का कि हमें vacation पर जाना चाहिए अगर वो अपने इस girlfriend से दूर रहेगा तो शायद वो वापस आ जाएगी यह आएड़ा माइक को भी अच्छा लगा नेकसिन में हम देखते है कि माइक की girlfriend के जीस तरीके से Harris थे उसी तरीके से Harris लीस को भी बनाने थे पस सब कुछ गड़बड हो गई थी यह बहुत जादा खराब हो जाते है तो help मागने के लिए वो Francis के पास आई Francis कुल की बहुत ही popular लड़की थी Francis ने लीस को help तो कर दी परोगे थी है तुम्हें यह जो सब कर रही हो इससे माइक को कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा वैजार लीस को बहुत बुरा लगा वो अपने friend Martin के पास आई सारी अपने problems बताती है वो जाती थी कि कभी ना कभी तो माइक उसे notice करे कि दोनों vacation पर गए है तो यह बहुत ही अच्छी बात होगी और इस काम में Martin उनकी help कर सकता है Martin competence में बहुत smart है यह school का system hack करकर दिखा सकता है कि दोनों घर पर है और घर पर लगेगा कि दोनों school पर है माइक और जॉफ के group में Francis भी थी Martin ने इन सब से बात की कहा कि मैं तुम्हे help कर सकता हो पर तुम्हारे साथ तुम्हें और एक लड़की को लेकर जाना पड़ेगा वो थी Liz इनका plan था यह जब vacation परोंगे तो माइक और Liz एक साथ time spend कर पाएंगे इन सब को ऐसी जगा चाहिए थी जहाँ पर उन्हें कोई भी ढूण ना पाए जंगल में बॉम से बचने के लिए लोगों ने shelter बना कर रखा था इस shelter में जाकर वो अपने आपको बन कर दे तो उन्हें कोई भी ढूण नहीं पाएगा अब सब लोग भाबर भोज गए मार्टिन उन्हें बन करकर दो दिन बाद लेने के लिए आएगा पहले तो फ्रांसिस और माइक को यहां अंदर जाने के लिए डर लग रहा था पर जॉब बहुत एक्साइड़ हो कर अंदर चला जाता है तो इसके पीछे पीछे इस सब चले गए अंदर जाकर इन्होंने लाइट स्वेगरा लगाए इन्हें जगा बहुत पसंद आई यहाँ पर एक गेमस केलते हैं बेड लगाते हैं खाने का कुछ सामा निकालते हैं जॉब देखता है कि माइक ने खाने के लिए कुछ भी लाया नहीं है इस वज़े से उस पर गुसा था लिज कहती कि मैंने बहुत सारा खाना लाया हुआ है वो मुझ मैंसे खा सकता है इस बात की वज़े से अब लिज और माइक फ्रेंड्स बन गए थे रात में इस सब मिलकर एक दूसरे को होरर स्टोरी सुना रहे थे जौफ ने मज़ाग में गा कि अगर मार्टिन हमें दो दिनों बात लेने के लिए नहीं आया तो यह बहुत ही बड़ी होरर स्टोरी बन जाएगी यह बात सुनकर फ्रांसेस उस पर बहुत ही गुसा हो जाती है कहती है इस तरीके की बाते हमें नहीं करनी चाहिए जाएगा पर मार्टिन आया ही नहीं सबने फिर उपर जाकर दोर को खोलने की बहुत कोशिश किये पर यह बॉम शेल्टर है इसके दोर कोई भी उपर नहीं कर सकता यह डिसकस करते हैं कि आप सब लोग को पता चल गया होगा यह स्कूल में नहीं है यह दो दिनों से गायब थे तो वर्ल्ड में कही भी जा सकते है तो इस वज़े से इने कोई भी ढूडने के लिए यहाँ पर नहीं आएगा फ्रांसिस इन सब चीजों से बहुत डर गई थी अब नेक्स दिन में हम फिर से प्रेजेंट देखते है सब पुलिस मिलकर मार्टिन को ढूडने की कोशिश कर रहे थे एक्च्वल में हुआ क्या था अब तक किसी को भी पता नहीं है अगली दिन डॉक्टर फिर से लीज से मिलने के लिए आए वो पूछती है कि आगे क्या हुआ था एलीज ने कहा कि एक दिन जब मैं सोई हुई थी तब उपर से मैंने बंकर से शाड़ो आती हुई देखिए उसे लग रहा था कि मार्टिन उस पर नज़र रख रहा है उसे लग रहा था कि उसने मार्टिन को रिजेक कर दिया शायद इसी वज़े से बदला लेने के लिए उसने सब को बन कर दिया इन सारी चीजों के बारे मैं उसने बदा है वो गयती है शायद मार्टिन चहाता है कि हम दोनों में जगड़ा हो जाए वो शायद मुझे दिखाना चाहता है कि मैं और तुम शायद कभी भी एक साथ नहीं रह सकते है माइक बंडर करता है कि अगर ऐसी बात है तो मार्टिन को कैसे पता चलेगा कि हम दोनों में जगड़ा हो रहा है हम दोने एक साथ रह नहीं सकते है इस बात पर वो सोचने लगे तब इस सारी रूम चेक करते है उन्हें एक जगा पर माइकरोफ़न लगा हुआ मिला वो समझ गए कि इनकी सारी बाते मार्टिन सुन रहा है इन्होंने फिर डिसाइड किया कि नाटक करेंगे ऐसा दिखाएंगे कि लिस और माइक में छगडा हो रहा है इसे मार्टिन सैटिस्पाइड हो जाएगा और इन्हें बाहर निकालेगा इस प्लान में उन्होंने सब लोगों को शामिल कर लिया सब लोग मिलकर माइक्रोफ़न के पास आकर लिस कोई ब्लेम करते है कि मार्टिन उसका फ्रेंड है और इसी वज़े से सब लोग यहावर फसे हुए है इनके सब करने के बाद अगले दिन मार्टिन ने उपर का डोर खोल दिया अब तक कि सारी स्टोरी लिस बता रही थी डॉक्टर उस पर थोड़ा सा भी बिलीव नहीं करती क्योंकि उसके सारे फ्रेंड्स होँआ से नहीं निकले उस बंकर की रियालिटी कुछ अलग ही थी लिस को जादा लोड़ ना है तो इस वज़े से डॉक्टर उसे प्रेशराइज नहीं करती गवन एक सिन्वें देखते हैं कि मार्टिन को पुलिस ने ढूंड लिया था जिस दिन सब लोग को उसने बंकर में बन किया उस दिन वो कहा था इसके बारे में उसे पूछा जाता है मार्टिन के बास उसके पूरे डे का रूटीन था पुलिस उस पर बिलिव नहीं करते हैं कहते हैं कि लीज कुछ और बता रही है मार्टिन ने कहा कि लीज मुझे हमेशा से हेट करती है वो स्कूल की पॉपिलर लड़की है तो उसे लगता है कि उसके सामने कोई भी मैटर नहीं करता ये बात लीज की स्टोरी से ज़रा अलग थी अब हमें रियालिटी दिखाये जाती है एक्चुन में फ्रांसेस और लीज ये दोने एक दुसरी की पहले से बहुत अच्छी फ्रेंड्स थी जैसे लीज नहीं बताया था कि उसे कोई भी नोटिस नहीं करता था एसी बात नहीं थी वो स्कुल की बहुत ही पॉपिलर लड़की है जब लीज को पता चला कि माइक का ब्रेकब हो चुका है तो अंडरगराउंड बंकर में जाने का प्लैन भी उसी का था ये सारा प्लैन उसने फ्रांसेस को बताया फ्रांसेस जॉफ की फ्रेंड थी तो इस वज़े से जॉफ की मदद लेकर उन्होंने माइक को भी अपने साथ आने के लिए मना लिया पुलिस मार्टिन से सब कुछ क्वेशन में गिरा करते हैं पर उसके खिलाफ उनके पास कोई भी सबूत नहीं था तो उसे जाने देना पड़ता है मार्टिन के खिलाफ उन्हें कुछ ना कुछ तो सबुच चाहिए तो इस वज़े से लीस के बास डॉक्टर मिलने के लिए आई वो लीस से बुछती है कि ऐसा कुछ ना कुछ तो चीज होगी जिसमें तो में मार्टिन के बारे में लिखा होगा इस incident से हमें मार्टिन को लिंक करना पड़ेगा लीज बुछती कि आप ये सब बाते क्यों कर रहे हो क्या मार्टिन को छोड़ दिया जाएगा डॉक्टर नों से सच बता दिया लीज इस बात से बहुत ही डिस्टब हो गए कहती कि शायद अब मार्टिन मुझे मारने के लिए आएगा वो ऐसे गुस्से में यहां से चली जाती है अब हमें फिर से रियालिट में क्या हुआ था ये दिखाये जाता है सब मिलकर बंकर में तो गए थे पर इन्हें बाहर निकलने के लिए मार्टिन की ज़रुवत नहीं थी ये खुद अंदर से बाहर आ सकते थे अंदर जाने के बाद इनकी पार्टी स्टार्ट हो गई थी सब मिलकर ड्रंक हो जाते है जेव को फ्रांसेस के साथ इंटिमेट होना था पर माइक को भी वो बहुत ही पसंद थी ये दोनों मिलकर फ्रांसेस के बहुत ही करीब आने लग गए थे ये बाद लिस को पसंद नहीं आई और वो जोर से माइक को मार दिया इस वज़े से इन्होंने अपना प्लान कैंसल कर दिया राद में जब माइक का ध्यान नहीं था तो जोफ और फ्रांसेस से दोनों इंटिमेट हो जाते है माइक को जब ये बात पता चली तो इससे ओगुसा हो गया कहता है कि अब में यहां नहीं रहना जाता सब मिलकर उसे रोगने की बहुत कोशिश करते पर माइक मानने नहीं वाला था लीज ने कहा कि अगर माई जाने वाला है तो वो भी उसके साथ जाएगी तो वो भी रेडी होगी वो उपर जाकर डोर ओपन करने की कोशिश करती है पर ये डोर ओपन ही नहीं होता सब लोगों ने मिलकर बहुत कोशिश किये पर कुछ भी हो नहीं बाता अजॉफ पुछता है कि लास्ट टाइम कौन आया था और ये लीजी थी तो उस पर वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाता है सब मिलकर उसे ब्लेम करने लग गे थे तो वहाँ से लीज दूर चली गी अब फिर से हम प्रेजिजन देखते हैं लीज अपने घर पर थी उसे ढूंटे ढूंटे मार्टिन उसके घर पर पहुच जाता है वो डर कर भागने लग गे बहुत दूर नदी के पास मार्टिन उसे ढूंडी लेता है वो उसे बुचता है कि तुमने मुझे क्यों ब्लेम किया सारे पुलिस मेरे पीछे पढ़ गया है लीज कहती कि हमारे किलाफ किसी के पास भी प्रूफ नहीं है तुम जादा वरी मत करो इसके बाद लीज घर पर आ गई थी और वो बहुत रो रही थी उसे मिलने के लिए डॉक्टर वहाँ पर पहुच दिया डॉक्टर ने कहा कि मैं तुम्हें हेल्प करना चाहती हूँ पर इसके लिए तुम्हें मुझे सब कुछ सच सच बताना पड़ेगा लीज कहती कि मुझे फिर से बंकर में लेकर चलो मुझे थोड़ी थोड़ी चीज़े याद आ रही है लीज ने डॉक्टर से कहा कि वहाँ से मैं माईक को इस तरीके से जाने नहीं दे सकती थी वो जब पहले उपर गए तो उसने बंकर को लॉक कर दिया था एक्चुल में उसके पास इस बंकर की चावी थी अब इसके बाद कुछ दिन बीट गए थे इनके पास खाना और पानी ये दोनों चीज़े खतम हो चुकी थी जो आप सबको बताता है ये स्लोली स्लोली हमें हेड़क आने लग जाएगा हमें चलने घुमने में भी तकलीफ होके अगर हमें कुछ भी नहीं मिलता तो थोड़ी दिनों में हमारी डेट भी हो सकती है ये सारी चीज़े सुनने के बाद लीज खुद ही नाटक करने लगे खुद रोनने लग जाती है माइक आकर उसे सहारा देता है तो उसे बहुत अच्छा लगा अब एक दूसरे के करीव आने लग गए थे तो एक दिन माइक और लीज इंटिमेट हो जाते है अचानक से फ्रांसिस की तबियत भी बहुत खराब होने लग गई थी पर इस बात से लीज को कुछ भी फरक नहीं पड़ता वो जितना टाइम मिल पा है उतना टाइम वो माइक के साथ पेंट करना चाती है एक राए लीज नीन से जग गए वो फ्रांसिस को ढूनने की कोशिश करती है पर उसे कही भी नहीं मिलती उसने जाकर देखा तो खून की उल्तिया करकर फ्रांसिस की डेध हो चुकी थी खाने के लिए तो कुछ भी नहीं था सब की हालत बहुत ही जादा खराब होने लग गई थी लीज रियलाइस करती है कि माइक और उसका बॉर्ण अब बहुत ही स्ट्रॉंग है अब यहां से निकल सकते हैं माइक को वो सब बात अब बताने वाली थी उसे वो पता रही थी कि उ अभी अजानक से माइक ने जौफ को सोडा की बॉटल ओपन करते सुना जौफ के पास ये बॉटल थी और वो सब से छुपा रहा था इस बात से माइक बहुत जादा गुसा हो जाता है अपने भुक की वज़े से उसने अपने माइन का कंट्रोल लूज कर दिया था वो मार मा कहती है कि हम दोनों यही पर सुसाइड कर लेते हैं पर माइक ने कहा कि हम इतने दिनों तक जिंदार है कोई ना कोई हमें ढूंड लेगा हमें ड़ेट कर इस मुसीबत का सामना करना चाहिए और इसके बाद माइक जब सो रहा था तो लीज उपर जाकर इस बंकर को खोल लेत माइक की नीन खुलने के बाद हो देखता है तो लीज से पूछता है तुमने यह सब किया कैसे है लीज कहती कि मेरे पास हमेशा से चावी थी है मैं तुमसे प्यार करती हो और तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना चाहती थी माइक उस पर बहुत ज़्यादा गुसा हो गय वो गहता है कि तुम्हारी वज़े से मुझे मेरे फ्रेंड को मारना पड़ा यह गुसे-गुसे में उपर आ रहा था तबी सीडी तूट जाती है तूट कर माइक के पेट में घुस गए और वही पर उसकी टेथ हो गए यह सारी चीज़े लीज ने डॉक्टर को बता दिये और यह सच भी थी क्योंकि डॉक्टर को सब की डेट बोडिस मिली थी अब डॉक्टर लीज से कहती है तुम्हें सारी चीज़े पुलीस को पतानी पड़ेगी एक स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा लीज कहती कि मैं इसा क्यों करूंगी यह सिर्फ एक एक एक्सेरेंड था इसमें मेरी कोई भी जादा गलती नहीं है डॉक्टर ने कहा कि तुम्हें तो स्टेटमेंट देना ही पड़ेगा क्योंकि मार्टिन ये सब चीज़े कंफर्म कर सकता है लीज इस पर ज़रा सोचती है तो में पता चलता है नदी के पास लीज ने मार्टिन को मार डाला था य दॉक्टर इसे प्रूव नहीं कर सकती पहले लीज ने पुलीस को जो स्टोरी बढ़ाई थी इसे ही वह सच मान लेते हैं और इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है इस मूवी में प्यार एक अपसेशन में बदल जाता है लीज का सब कुछ गलत करने के बाद भी उसे लग रह है एक बहुत डार्क एंडिंग के साथ यह मूवी एंड होती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवी लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमुई के साथ तब तक लिए धैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे